सवारे कीचन मा आपणे चाब बनावानी साथ हे रसोईनी पन तैयारी थवा लागती होई छे तो बपरेदाड बनावानी होई तो हुँ सवारेज पलाडी देती होँछू तो अत्यारे वनफत कप जेटली चनानी दालने ले थी त्रण वख़त सरसरीते धोईने एकथी डोड कप जेटला पाणी मा एकडम सरसरीते पलाडी देवानी छे अने ढाकीने आपणे रेवा देस्थू तियां सूधी मा आपणे चान आस्तों बनी जतों होई छे, बोपोर ना साख भाजी नू कटिंग थाई जतों होई छे, अने दाड जेटली पलाडों तेटली वधारेते प्रोटीन आने वीट्वेल थी भरपूर बनती होई छे, तो तन्थी चार कलाग दाड एकदम सरस पलडी गई छे, तो हवे एक अने एक चमची जेटलू तेल नाखी ने धिमा गेसनी फ्लेम पर एक सीटी वागे त्यां सुधी थवा देशू, केमके दाड एकदम सरस पलडी गई छे, तो दाड ने बफाता बिलकुल वार नही लागे, तमारी पासे दाड पलाडवानों समय न होई, तो तेने डाइरेक कच कुकर मा आरी ते तमे बाफी सको छो, त्रोन वीसल वागे त्यां सुधी बफावा देवानी धिमा थी मध्यम गेसनी फ्लेम पर, तो पन ते एकदम सरस रिते बफाई जसे, अने दाणों आखो रहे, तेने खास द्यान राखवानू छे, अने अत्यार आपड दाड पला मीडियम टुकडामा, मीडियम स्लाइस करवानी छे, बो पतली बारिक नथी समारवानी, केमके आजे आपडाया कोबी नू सब जी बनावी रहिया छीए, तो कोबी नू स्ब बनावती वखा ते कोबी ने थोड़ी मीडियम ज़ाडी स्लाइस मा समारवानी, एटले शाक सरस बनीने तयार थाई अने अत्यार में आखी कोबी न उप्योग करियो छे केम के कोबी थोड़ी नानी मीडियम साइज नी छे तेमा एक लिलू मधियम तिखू मरचू पन एकदम जीनू कटिंग करी ने नाक्सू तमारी पासे जे मीडियम तिखा मरचा होई ए तमे आमा उप्योग करी सको छो आमा तमे एक केपसिकम पन नाकी सको छो जो बाड़को माटे सबजी बनावता हो तो केपसिकम नाक्सो तो पन तेनो स्वाद बोव सरस आऊसे हवे एक जाड़ी कड़ा इमा गेस नी फ्लेम धिमी राखी ने बेटेबल स्पून जेटलो तेल गरम करवा मुखू तेल एकदम सरस गरम थाई जाए एटले गेस नी फ्लेम धिमी करी देवी हाफ हाफ टी स्पुन जेटली राई मेथी नो वघार करवो औने राई मेथी एकदम सरस फुटी जाए एटले तेमा हाफ टी स्पुन जेटली जीरू नाखवो मेथी नी सुगन बोव सरस आवी रही छे अत्यारे अने कोबी ना शाक मा मेथी नो वगार करशो तो तेनो स्वाद बोव सरसेवो आवे छे आठी दस लिमडा ना पान हाफफ टीस्पुन जेटली हींग अने हरदर नाखी ने समारेली कोबी नाखी देवी अने आखुशाक बनावती वखा तेक गेस नी फ्लेम थोड़ी धिमी थी मध्यमज राखवानी छे केमके कोबी ने कुक थता वार नथी लागती अने जो फास गेस राखशो तो तमे कोबी बड़ी जसे अने स्वाद बिल्कुल सारो नहीं आवे स्वाद प्रमाणे नमक नाखी ने एकदम सरस्रीते मिक्स करी ने आपड़ी तेने ढाकी ने बे मिनिट सुधी कुक थवा देशू अने गेस नी फ्लेम धिमीज राखी शू बे मिनिट बाद ढाकन खोली ने तेनी वरार जो होई तो ते साकमा जापड़े पाड़ी देशू अने जेने कारणे साक लजका पड़तु तयार थसे अने एक उखट सरस रिते फरीथी मिक्स करी ने तेने फरीथी ढाकी ने बे मिनिट जेव कुक थवा देवा नुचे अने गेस नी फ्लेम अतियारे में साउधी मीज राखी छे केमके एक दम जाड़ी कड़ाई छे अने एक दम गरम थाई गई छे एटले शाक तेनी जे गरम गरम कड़ाई छे तेने कारणे एक दम सरस रिते कुक थातु रेशे अने कुकर हवे एक दम सरस थंडू पड़ी गईू छे आने दाडे एक दम सरस बफाई गई छे अने दानो तेम छता आखो पण छे आर इतनी दाड बफाईली हसे तो ते साकना स्वादमा सोगण वधारो करी देशे तो दाडव धारे पड़ती बफाई ने गड़ी नो जै तेनू खास्तियान राखवानू छे बे मिनिट बाद कोबी एक दम सरसरी ते कुक थाई गई छे तो एक वख़ चमचावडे चलावी ने आपणे हवे तेमा आजे बाफेली दाड़ छे ते मिक्स करी देशू कोबी बटाना कोबी बटेटा कोबी टमेटानू शाक तो तमे घणी वख़त बनावी हसे पन एक वख़त आ रिते जो तमे कोबी चणानी दाड़नू शाक बनावसो ने तो तमने खावानी मज्जा पड़ी जसे अने तमे वारम वार बनावसो अने घरना दरेक सब्यो तमारा खुब बजव खान करसे अने नाना बाळोक थिले इने मोटा वडिलो दरेक ने आ सब जी खुब बजब भावसे एक मेडियम साइज नू टमेटू आरीते बारीक कट करी ने शाक माउमेरी देवानू छे अने जो तेमा बियानो भागवदारे होए तो ते काडीने अलग करी लेओ आशाक तमे टामेटा वगर मात्र कोबी चणानी दालनू पन बनावी ने खावाना उप्योग मा लाई सको छो ते पन स्वाद मा बहु सरस लागे छे अने एक टीस्पून जेटलू धाना जीरू पाउडर, एक टीस्पून जेटलू लाल मर्चू पाउडर अने बे चप्टी जेटलो पाउँ बाजी नो गरम मसालो नाख्यो एना थिया साक माँ स्वादाने सुगां दे एकदम सरस आउसे अने टेस्ट माँ एकदम जोरदार आगे छे, एक वखत बत्तु सरसरीते मिक्स करी लेवु अने गेसनी धीमा फ्लेम परज तेने सांतडवानु छे आरी ते, आशाक आपणे तेल थी लथबत बिलकुल नथी बनावाना, आशाक दाडबात केरीना रज साथे खावानी मज्या पड़ी जाई छे, अने कडी होई तो पन बहु मजा आवे छे, अने जे दाड़नु बाफेलू पाणी छे, ते बे टेबल स्पून जेटलू आपणे आमा उमेरी सु, अने धाकी ने मिडियम गेसनी फ्लेम पर मात्र एक थी बे मिनिट ज तेने थवा देवानु छे, दाड़नु पाणी नाखी ने बनाव सो अने एटले शाकनो स्वाद अने तेनी जे लजका पड़ती कंसिस्टनसी छे ते बो सरस रिते आवी जसे, आशाक आपणे कोई ग्रेवी वाडू नथी बनावानू, परन्तु एकदम सरस बफाई जसे, कोबी, टामेटा, अने चनानी दाड बद्धू, अने तेमा मसाला पाणीने नाखीने कुक थावा देवानू छे, तेयार बाद गेस बंद करी देवानू छे, टामेटा एकदम सरस रिते गड़ी गया छे, औने आ चनानी दाड़न वाडू साक छे, एटले तेमा फुदीनानो स्वाद बोव सरस आवे छे, तो दस्थी बार फुदीनाना पान आरी ते हाथे थी, जेकदम जीना तोडिने बारिक समारीले कोथ मेर नाखीने मिक्स करी देवू, फुदीनानी चुगंध त्यारे एकदम सरस आवी रही छे, औने फुदीनाने काराणे शाकनो स्वाद एटलो बदो सरस आवसे ने, के खावानी मज्या पड़ी जसे, तो आ सबजी रोटली साथे बोज टेस्टी लागे छे, आने तमें दाड़ भात, औने कड़ी भात, औने केरी नो रस होई, तो मज्या पड़ी जाई खावानी, तमें क्या रही जो आरी ते कोबी चणानी दाड़नू सबजी न बनावी होई, तो तमें एक वखत आरी ते चोक्कस ट्राई कर जो, औने तमें जो आरी ते सबजी बनावता हो, तो पन मने कमेंट्स मा जरूर थी जणाव जो, तो गर्मा गरम कोबी चणानी दाड़नी सबजी ने, आपड़े गर्मा गरम फुलकारोटी साथे सव करी सू, औने तेनी साथे आपड़े भरपूरे उसेलेड पन सवकरी सू बीट, गाजर, काकडी, औने साथे ताज्जू मोळू दही होई, तो बीजू सू जोईए, सुपर हेल्दी लंच बनीने तयार छे, औने तमें आ लंच टिफीन मा पनापी सको छो, औने बोपर्ना लंच मा पन खावाना उप्योग मा लई सको छो, ओछी केलरी व अने विटामीन्स अने फाइबर्थी भर्पूर एउओ आ लंच तयार थाई गयू छे, औने खावानी मज्जा पड़ी जाई, एउओ टेस्ट मा जोरदार बनियू छे, अमार अगर ना दरेक सब्योने आ सबजी खुबज भावे छे, औने तमे कोबेनू शाक कैरी ते बना पड़ा के दार बनियू छे, कि अमारा घर मा आ सबजी टीफीन मा पण सव करवा मा आवे छे, आ सबजी टीफीन मा पण ठंडी बोवत टेस्टी लागे छे, तो तमे बाड़ो कोने पणा टीफीन मा आपी सको छो, अच्छी केले रिवाडू अच्छा समय मा बनी जतु, आ स सियाडो अखो अने उनाडानी सरुवात मा एक थी डोड मैना बोवत सरसावती होई छे, तमे आरी ते कोबी नू शाक क्यारे बनावी ने ट्राइ करियू छे के नई, अने तमे आरी ते कोबी नू शाक बनावी ने सेनी साथे सव करो छो, अने सेनी साथे खावानू पसंद क करो छो ते मने आजे कमेंट्स मां जरूर थी जणाओ जो तमने जो आ रेसीपी गमी होई तो वीडियो ने लाइक कर जो शेर कर जो अने चैनल ने सब्सक्राइब कर जो थैंक्स पर वचिंग ए स्टे हेल्दी